अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Chicken Momos की रेसिपी, जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं इस रेसिपी को आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी Chicken Momos की रेसिपी। momos तो सभी के फेवरेट होते हैं, छोटे हों या बड़े, पर सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि बिना स्टीमर हम momos घर पे कैसे बनाएं। तो चलिए, आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आज हम बनाएंगे Chicken Momos बिना स्टीमर के अपने घर पर। Chicken Momos बनाने के लिए यहाँ हमने लिया है 250 ग्राम चिकन का कीमा। अब इस कीमे में हमें डालनी है बारीक कटी हुई एक बड़ी प्याज। प्याज एकदम बारीक कटी हुई होनी चाहिए, तो सारी प्याज हमें इसमें डाल देनी है। दो बारीक कटी हुई हमें इसमें हरी मिर्च डाल देनी है। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। आधा चम्मच इसमें डाल देंगे चिली फ्लेक्स। जितना आपको तीखा पसंद है उस हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद सिरका। एक चम्मच भरकर हम इसमें डाल देंगे सोया सॉस। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर momos में आता है। दो चम्मच इसमें हम डाल देंगे ऑयल। एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। सारी चीज़ों को अब हमें कर लेना है अच्छे से मिक्स, ताकि कीमे में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसको हम कवर करके 10 मिनट तक मैरिनेट करेंगे। तो चलिए अब हम momos का डो तैयार करते हैं। उसके लिए यहाँ हमने एक बोल लिया है जिसमें हमें 1.5 कप मैदा डालना है। ये हुआ एक और ये हो गया आधा। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक थोड़ा एहतियात से डालें क्योंकि हमने फिलिंग में भी नमक ऐड किया है। दो चम्मच इसमें हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसकी जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी चीज़ों को आप अच्छे से कर लीजिए मिक्स इस तरह से।
तो ये देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से कर लिया है मिक्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक साथ हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। ना ही हमें एकदम हार्ड डो चाहिए और ना ही हमें एकदम सॉफ्ट डो चाहिए, हमें एकदम मीडियम डो तैयार करना है, जो ना कि बिल्कुल पतला हो और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड हो। तो यहाँ देखिए हमारा एकदम परफेक्ट डो तैयार हो चुका है। हमें बस इसी तरह का डो तैयार कर लेना है। अब एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे ऑयल और ऑयल को अच्छे से हाथों की मदद से चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे इस तरह से। इस तरह करने से जो हमारा आटा होता है ना, वो ऊपर से सूखता नहीं है, तो इस तरह से ज़रूर करें। अब हम इसको कवर कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो अब हम momos की चटनी तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ हमने एक बर्तन लिया है जिसमें एक कप हमने पानी डाल दिया है। अब इसमें हम दो टमाटर डाल देंगे इस तरह से कट लगाकर। ऐसा करने से टमाटर जल्दी उबल जाते हैं। और चार इसमें हम डाल देंगे सूखी लाल मिर्च और इसे हमें जब तक पकाना है जब तक कि मिर्च और टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते। तो यहाँ देखिए टमाटर और मिर्च अच्छे से उबल चुकी हैं, दोनों चीज़ें गल चुकी हैं। तो अब इसको हम एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमने टमाटर उबाल के रखे थे उसके हमें छिलके उतार लेने हैं बिल्कुल इस तरह से। जब टमाटर अच्छे से उबल जाते हैं तो इसके छिलके बहुत ही आसानी से उतर जाते हैं। ये देखिए इस तरह से दोनों टमाटर के हमें छिलके उतार लेने हैं। साथ ही में हमें इसमें ये उबली हुई मिर्च भी डाल देनी है। अब हमें इसमें डालने हैं चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, जिनके हमने छिलके उतार लिए थे। एक चौथाई चम्मच इसमें हम डाल देंगे नमक। एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी डालने से चटनी का टेस्ट एकदम इन्हेंस हो जाता है। एक चम्मच इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच इसमें हम डालेंगे सिरका। सिरका इसमें ज़रूर से ऐड करिएगा। सिरका ऐड करने से चटनी जल्दी ख़राब नहीं होती। इसको एकदम बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ हमारी चटनी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसको हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी momos की चटनी भी रेडी हो चुकी है।
ये देखिए, तो चलिए अब हम अपने momos बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं डो को इस तरह से रखे हुए। तो अब इसको एक बार हम फिर से मसल लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब इस डो के हम छोटे-छोटे पेड़े काट लेंगे इस तरह से। आपको जितने बड़े momos के साइज़ चाहिए आप उस हिसाब से पेड़े काट लीजिए। इस तरह से हम पेड़े काट लेंगे। यहाँ देखिए हमने सारे पेड़े काट लिए हैं। तो अब इसके हम इस तरह से बॉल बना लेंगे। इस तरह से हम सारे पेड़ों की बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारी बॉल बनाकर तैयार कर ली है। तो अब इसमें से हम एक बॉल निकाल देंगे और बाकी को हम ढक देंगे ताकि ये सूख ना जाए। तो अब इस जगह हम डाल देंगे सूखा मैदा ताकि जब हम इसको बेलें तो ये नीचे चिपक ना जाए। तो अब इसको हम पतला बेल लेंगे, एकदम पतला हमें इसे बेल लेना है। तो यहाँ देखिए हमने इसको एकदम पतला बेल लिया है। तो अब इसके सेंटर में हम रख देंगे चिकन की फिलिंग जो हमने बनाकर तैयार की थी, वो इस तरह से हम सेंटर में रख देंगे। इसे हमें इस तरह से लंबा लंबा रखना है, ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको इस साइड से लेकर दूसरी साइड में ये देखिए इस तरह से उठाएंगे हम और दूसरी साइड से चिपका देंगे बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए इस तरह से उंगली से हम इसे प्रेस करेंगे ताकि ये खुले नहीं, बिल्कुल इस तरह से अच्छे से इसे हमें लॉक कर देना है। ये देखिए अब इसका हमें दूसरा कॉर्नर लेना है और दूसरा कॉर्नर लेकर आपस में इसे हमें इस तरह से चिपका देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। और इसको हमें इस तरह से प्रेस करना है नीचे की साइड। तो ये देखिए हमारा momos बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना प्यारा शेप है ना, बिल्कुल इसी तरह से हमें momos बनाकर तैयार कर लेने हैं। अब मैं आपको एक दूसरा शेप बनाकर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने सेम प्रोसेस से इसको बेल लिया था। अब इसके सेंटर में हमें ये फिलिंग रखनी है चिकन की जो हमने बना कर रखी थी। जितनी फिलिंग आपको चाहिए आप उतनी फिलिंग रख दीजिए। अब इसको हमें चारों तरफ हमें इसके पानी लगा देना है इस तरह से, ताकि ये अच्छे से बंद हो जाए। तो अब इस तरह से हमें ये देखिए इस तरह से बंद करना है। ये देख रहे हैं आप, बस इसी तरह से बहुत ही आसान होता है इसको शेप देना। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें इसे चारों तरफ से घुमाते हुए बंद कर लेना है।
तो ये देखिए, एक और प्यारा सा हमारा Chicken Momos बनके तैयार हो चुका है। आप जैसा भी शेप चाहें momos को दे सकते हैं। तो यहाँ हमने सारे momos बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसको स्टीम करते हैं। स्टीम करने के लिए यहाँ हमने एक कढ़ाई ली है, इस पर हमने ये चन्ना रख दिया है। ये चन्ना हर घर में मौजूद होता है। इसको हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया था। इसमें हमें momos रख देने हैं जो हमने बनाकर रखे हैं। सारे momos हमें इसमें रख देने हैं। तो यहाँ देखिए हमने momos रख दिए हैं। अब इसको हम कवर कर देंगे और पंद्रह मिनट तक हाई फ्लेम पर स्टीम करेंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं हाई फ्लेम पर इसे स्टीम होते हुए। ये देखिए आप कितने अच्छे से स्टीम हो रहे थे इसमें, और ये देखिए आप कितने अच्छे से हमारे momos स्टीम हो चुके हैं। अब इसको हम इस तरह से पलट देंगे दूसरी साइड, ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से स्टीम हो जाए। ये देखिए इस तरह से हम इसे सारे momos को पलट देंगे। सारे momos हमने पलट दिए हैं। एक बार फिर हम इसे कवर करेंगे और 10 मिनट तक इसे दोबारा स्टीम करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए अब दोनों साइड से momos अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने परफेक्ट स्टीम हुए हैं। है ना कितना आसान इन्हें बनाना बिना स्टीमर के। अब आप घर पर ही बना सकते हैं Chicken Momos बिना किसी झंझट के। ये देखिए कितने परफेक्ट स्टीम हुए हैं हमारे momos. सारे momos को अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए हमारे असलम भाई के फेमस Chicken Momos बनके तैयार हो चुके हैं, वो भी घर पर बहुत ही आसानी से बिना स्टीमर के और बिना किसी झंझट के। है ना इसे बनाना कितना ज़्यादा आसान। I hope आपको मेरी ये डिलीशियस सी Chicken Momos की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये Chicken Momos की रेसिपी कैसी लगी। मिलूंगी फिर किसी एक ऐसी ही डिलीशियस सी रेसिपी के साथ। तब तक आप अपने घर इस Chicken Momos की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा।
तब तक के लिए खाएं, पिएं और ख़ुश रहें। अल्लाह हाफिज़।